नमस्कार दोस्तों, हमारे channel civil engineering practical knowledge में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है importantunitconversion in a civil engineering. तो फ्रेंड्स, ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप एक civil engineering हैं और आप साइट पर काम करवा रहे हैं, आपको यूनिट्स के बारे में प्रॉपरली नहीं पता, तो फ्रेंड्स ये आपके लिए जाननी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप फिर जो है वो प्रॉपरली काम नहीं करवा सकते। और फ्रेंड्स, अगर आप एक fresher civil engineer हैं, अभी अभी आपकी डिग्री खत्म हुई है, आप इंटरव्यू वगैरह दे रहे हैं, तो दोस्तों ये जो है इंटरव्यू में ये आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो इसलिए ये फ्रेंड्स आपको जो है पता होने ज़रूरी हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहला है हमारे पास एक मीटर में कितने फीट होते हैं, तो एक मीटर में हमारे पास 3.28 के करीब जो है वो फीट होते हैं। दूसरा है हमारे पास एक स्क्वायर मीटर में कितने स्क्वायर फीट होते हैं, तो एक स्क्वायर मीटर में 10.764 जो है हमारे पास स्क्वायर फीट होते हैं। तीसरा है एक क्यूबिक मीटर में कितने क्यूबिक फीट होते हैं, तो एक क्यूबिक मीटर में 35.3147 क्यूबिक मीटर होते हैं। ये वैल्यूज़ वैसे आगे भी होती हैं, लेकिन हमें जो है यहाँ तक ही याद कर लेना है, इतने से हमारा काम चल जाएगा। अ, अगला है हमारे पास एक सूत में कितने एम एम होते हैं, तो एक सूत में 3.175 जो है सूत होते हैं, सॉरी एम एम होते हैं एक सूत में। अब अगला है हमारे पास एक इंच में कितने एम एम होते हैं, तो एक इंच में 25.4 एम एम हमारे पास होते हैं। अगला है हमारे पास एक फीट में कितने इंच होते हैं, तो ये जो है मैक्सिमम लोगों को पता होता है, एक फीट में 12 इंच के करीब होते हैं। दू-, अगला है हमारे पास एक इंच में कितने सूत होते हैं, तो एक इंच में फ्रेंड्स हमारे पास जो है वो 8 सूत होते हैं। अगला जो है फ्रेंड्स हमारा वो है एक न्यूटन एम एम दी स्क्वायर में हमारे पास कितने किलोग्राम सेंटीमीटर दी स्क्वायर होते हैं, तो एक न्यूटन एम एम स्क्वायर में हमारे पास 10.197 किलोग्राम सेंटीमीटर दी स्क्वायर होते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है कि जो पॉइंट से पहले की वैल्यू है वो तो हमने पूरी गिननी होती है, जैसे 10, 20, 30, 40, लेकिन पॉइंट के बाद जो है हम इसे जैसे 197 ऐसे नहीं बोल सकते, इसे हमें 197 एक एक डिजिट ही बोलना होता है। तो ये एक तरीके से रूल ही है, ये भी आपको जो है वो पता होना चाहिए। अगला है हमारे पास एक यार्ड, तो एक यार्ड में कितने फीट होते हैं, एक यार्ड में हमारे पास 3 फीट होते हैं। अगला है हमारे पास फ्रेंड्स एक यूएस गैलन, जो हम सु-, सुनते हैं कि हमने जो है इतना गैलन जो है हमने वो डीजल मंगवाया, इतना गैलन हमने जो है वो क्रूड ऑयल मंगवाया, पेट्रोल मंगवाया, तो वो फ्रेंड्स एक यूएस गैलन जो है वो कितना होता है, एक यूएस गैलन 3.785 लीटर्स के करीब होता है। अगला है फ्रेंड्स एक फीट में कितने मीटर्स होते हैं, अब यहाँ पे जो है वो उल्टा हो गया, तो हमने क्या, क्या करना है, उसको जो है डिवाइड कर देना होता है। जैसे हमारे पास 3.28 है तो हमने जो है वन को डिवाइड कर देना है थ्री पॉइंट टू एट से, हमारे पास एक मीटर की वैल्यू आ जाएगी। Zero point three zero five हमारे पास मीटर आ गया एक फीट में। आगे फ्रेंड्स हमारे पास हैं एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो एक किलोमीटर में हमारे पास हज़ार मीटर होते हैं। आगे है फ्रेंड्स एक एचपी यानी कि हॉर्स पावर कितने उसमें वाट होते हैं, तो सेवन फोर्टी सिक्स जो है उसमें वाट होते हैं। एक एचपी में सेवन फोर्टी सिक्स वाट होते हैं। अगला है फ्रेंड्स एक टन में कितने किलोग्राम होते हैं, एक टन में हज़ार किलोग्राम होते हैं। अगला है फ्रेंड्स एक kilo newton metre the cube में कितने किलोग्राम मीटर दी क्यूब होते हैं, तो एक kilo newton metre the cube में सौ किलोग्राम मीटर दी क्यूब होते हैं। तो ये फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार इंटरव्यू में भी पूछ लिया जाता है, तो ये आप अच्छी तरीके से याद कीजिएगा। अगला है फ्रेंड्स एक माइल में कितने किलोमीटर होते हैं, तो एक माइल में one point six zero nine kilometre होते हैं। तो माइल्स वगैरह जो है ये फ्रेंड्स अमेरिका वगैरह में ज़्यादा चलती हैं, तो ये भी आपको जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखनी होती हैं, क्योंकि कई बार ये भी इंटरव्यू में पूछ ली जाती हैं। अगला है एक केजी में कितने न्यूटन होते हैं, और ये फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इंटरव्यू में पूछा जाता है और इसके एमसी क्वेश्चन भी, एमसीक्यू जो क्वेश्चंस होते हैं मल्टीपल चॉइस वाले, उनमें भी ये पूछ लिया जाता है। तो 9.8 न्यूटन होते हैं, ये आपको याद रखना है। अगला है एक newton metre M M the cube, M M the square, sorry one newton M M the square is equal to कितने मेगा पास्कल, एक newton M M the square जो है वो एक मेगा पास्कल के बराबर ही होता है। अगला है दोस्तों एक inch is equal to two point five four centimetre, एक इंच जो है वो two point five four centimetre के बराबर ही होता है। अगला है एक क्विंटल, तो एक क्विंटल जो है वो सौ किलो के बराबर होता है। ये मैक्सिमम लोगों को पता होगा, क्योंकि जो क्विंटल में जो है वो आप देखते हैं कि नॉर्मली भी जो हम घरों में जो सामान वगैरह लाते हैं वो उनकी जो बोरियां वगैरह होती हैं वो क्विंटल्स में आती हैं, तो ये मेनली पता होता है कि एक क्विंटल में सौ किलोग्राम होते हैं। अगला है फ्रेंड्स वन यूके गैलन। अब ये पहले जो हमने किया वो था यूएस का गैलन, अब ये यूके का गैलन, तो इनकी जो है वो यूनिट्स थोड़ी दोनों की अलग अलग हैं, तो ये हमें फ्रेंड्स ये भी याद रखनी होती हैं। एक यूके गैलन जो होता है फ्रेंड्स 4.54 लीटर्स के करीब होता है। अगला है फ्रेंड्स एक मीटर में कितने इंच होते हैं, तो एक मीटर में 39.97 के करीब जो है वो इंचेस होते हैं। तो ये थी फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट unitconversion की वीडियो। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इसे लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारा फ्रेंड्स Instagram पर पेज है civil engineering practical knowledge के नाम से, हम उन पर जो है फ्रेंड civil engineering से रिलेटेड बहुत ही अच्छी और इन्फॉर्मेटिव पोस्ट डालते रहते हैं। आप जाइए उसे जरूर फॉलो कीजिए। और फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank for watching. Vande Mataram, जय हिंद।